आज जो मैं रेसिपी बना रही हूँ ना, ये मेरी मम्मी मेरे लंच बॉक्स में दिया करती थी और मैं अपने बच्चों को उनके लंच बॉक्स में। बड़ी ही देसी सी रेसिपी है बट बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए बनाते हैं। तो यहाँ मेरे पास है पनीर और साथ में है मटर। और मैंने प्याज बारीक बारीक काट लिया है, हरी मिर्च काटी है और टमाटर काटे हैं। अब मैंने एक पैन में लिया है ऑयल, इसमें डाल दिया मैंने प्याज को। थोड़ा सा सौते करने के बाद मैंने इसमें डाल दिया था हरी मटर और साथ में डाले हैं टमाटर। अब इन सबको थोड़ा सा भून लूँगी और इसमें डालूँगी कुछ सूखे मसाले, जिसमें है नमक, हल्की सी लाल मिर्च, गरम मसाला और साथ में हल्दी पाउडर। और इन सबको भूनने के बाद मैंने इसमें डाला था सूखा धनिए का पाउडर और किचन किंग मसाला। अब इन सबको अच्छे से भूनने के बाद इसमें मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है, एक टेबल स्पून के बराबर, ताकि इसमें मटर भी अच्छे से गल जाए और टमाटर भी। अब जब ये सब अच्छे से भुन गया और मटर गल गए तो मैंने इसमें डाल दिया है पनीर, जिसको मैंने हाथ से थोड़ा सा मैश कर दिया था। और अब इन सबको अच्छे से चलाकर भून लेंगे, रेडी कर लेंगे, ताकि मसाला सारा अच्छे से पनीर के अंदर रस जाए। अब इस पर डाल दिया है ऊपर से मैंने हरा धनिया। अब जी हमारा स्टफिंग तो हो गई है रेडी। अब बना लेते हैं चपाती। नॉर्मल जैसे हम रोटी का आटा लगाते हैं, बिल्कुल वैसे ही आटा मैंने लगाया है। और इसमें इसकी बना लूँगी पहले मैं एक बड़ी सी रोटी। अब इसमें लगाऊँगी मैं देसी घी। को अच्छे से लगाकर स्प्रेड कर देना है। और इसके बाद चाकू से हल्का सा कट करा है और कुछ इस तरह से मैंने इसे फोल्ड किया है। और इसका बेसिकली मैं बना रही हूँ एक लच्छा पराठा। आप जैसे भी लच्छा पराठा बनाते हो वैसे बना लीजिएगा। अगर आप लच्छा पराठा नहीं बनाना चाहते हैं, सिंपल सी रोटी बना लीजिएगा, लेकिन रोटी ना थोड़ी बड़ी सी बनाइएगा और गोल ही बनाइएगा। अब इसे अच्छे से मैं बेल लूँगी सूखा आटा लगाकर। और इसके बाद मैंने गरम तवे के ऊपर इसे डालकर दोनों साइड से अच्छे से सेक कर इस पर लगा दूँगी घी दोनों साइड से और इसका बना लूँगी मैं एक बढ़िया सा पराठा। यह हमारा पराठा हो गया है रेडी। अब इसके ऊपर डाला है मैंने टमाटो केचप और डाला है साथ में हरी धनिया की जो चटनी होती है वो। आप चाहें तो मेयोनीज़ वगैरह भी डाल सकते हैं या आप टमाटर या हरी चटनी को स्किप करना चाहें तो कर सकते हैं। अब इसके बीच में जो मैंने पनीर की स्टफिंग बनाई थी वो डाल दिया है और ऊपर से डाला है मैंने स्लाइस किया हुआ अनियन, प्याज। और आप चाहें तो इसमें कैप्सिकम, कैरेट या लेटिस भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं इसको देसी तरीके से बना रही हूँ। और जब मेरी मम्मी मुझे दिया करती थी तब यहाँ मेयोनीज़ या इस तरह की वेजीज नहीं होती थी हमारे घर पर, इसलिए मैंने इसे सिंपल उसी तरीके से देसी स्टाइल में कह लीजिए बनाया है। इसे कर लिया था अच्छे से रोल और नीचे लगा दिया है मैंने इसमें पेपर ताकि खाने में इजीली पकड़कर खाया जा सके। और मुझसे बिल्कुल भी वेट नहीं हो रहा था, मैंने तो इसे खाना स्टार्ट कर दिया है। बहुत ज़्यादा टेस्टी है, टेंगी, स्वीट और स्पाइसी। तो आप भी जाइए, बनाइए और अपने बच्चों को लंच बॉक्स में पैक करके दीजिए। और ख़ुद भी ऑफिस अगर जाते हैं तो इस तरह से पैक करके लेकर जाइए। And thank you so much for watching my videos. God bless you all.